Odi world cup 2023 शुरू होने वाला है तो चलिए उससे पहले नज़र दौड़ाते हैं। 1975 से लेकर 2019 तक जो भी Odi world cup खेले गए हैं, उनमें कौन से ऐसे कंट्री है जिनको ये सौभाग्य हुआ है, उन्हें इस बात का गर्व है कि उन्होंने इस टाइटल को अपने नाम किया है। तो सबसे पहले जो नए हो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें the sports dhamaka को। 1975 में पहला Odi world cup खेला गया था, जिसके कप जो जीता था वेस्ट इंडीज़ ने, कप्तान थे क्लाइव लॉयड। और उन्नीस सौ उन्यासी में दूसरा Odi world cup खेला था, उसकी भी विजेता थी वेस्ट इंडीज, लगातार दो टाइटल, कप्तान क्लाइव लॉयड। उन्नीस सौ तिरासी में भारत ने world cup जीता था, कप्तान थे कपिल देव, और उन्नीस सौ तिरासी में भारत ने ये कप हासिल किया था। उन्नीस सौ सत्तासी की अगर बात करें तो ऑस्ट्रेलिया चैंपियन बनी थी, जिसके कप्तान थे एलन वार्डर, और पहली बार ऑस्ट्रेलिया ने इस कप को अपने नाम किया था। उन्नीस सौ बानवे में पाकिस्तान ने जीता था, कप्तान थे इमरान खान, बहुत बेहतरीन ऑलराउंडर माने जाते हैं, उन्होंने अपने देश के लिए कप जीता था। उन्नीस सौ छियानवे में एक छोटा सा देश श्रीलंका, जिसके कप्तान थे अर्जुन रणतुंगा, इन्होंने विश्व चैंपियन बनाया था। उन्नीस सौ निन्यानवे में एक बार फिर से ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड चैंपियन बना था, ओडीआई का कप्तान थे स्टीव वॉ। अगर 2003 की बात करें तो फिर से ऑस्ट्रेलिया ने इस कप को जीता था, भारत को फाइनल में हराया था, कप्तान थे रिकी पॉन्टिंग ऑस्ट्रेलियाई टीम के। और 2007 में फिर से ऑस्ट्रेलिया ने जीता, कप्तान थे रिकी पॉन्टिंग, हैट्रिक पूरी की थी। 2007 में फिर से चैंपियन बने ओडीआई। 2011 में भारत ने पुनः कप हासिल किया था, कप्तान से महेंद्र सिंह धोनी। युवराज का इसमें खास योगदान था इस world cup में। अगर 2015 की बात करें तो फिर से ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया का दबदबा हमेशा क्रिकेट में रहा है, चाहे वो world cup हो या फिर कोई टूर्नामेंट हो, कप्तान थे माइकल क्लार्क। 2019 में जो राष्ट्रीय खेल था इंग्लैंड का, वो लगातार इस जद्दोजहद में थे कि उनके नाम भी एक world cup जीत, उनके नाम भी एक Odi world cup होना चाहिए, और कप्तान थे इयन मॉर्गन। इंग्लैंड ने ये टाइटल अपने नाम किया था Odi world cup 2019 में। तो ये वो कंट्री थे जिन्होंने Odi world cup अभी आ, अपने नाम किए हैं, जीते हैं। ऑस्ट्रेलिया ने तो इसकी झड़ी लगा दी, लाइन लगा दी, हैट्रिक भी पूरी की है। बहुत से ऐसे कंट्री हैं जो आज भी आ, लगे हुए हैं, लेकिन देखना होगा क्या न्यूजीलैंड, दक्षिण अफ्रीका जो आज तक कोई भी Odi world cup हासिल नहीं कर सके, क्या उनके नाम भी world cup जाएगा? क्रिकेटरों, टैलेंट की कोई कमी नहीं इन टीमों में, लेकिन आज भी आ, इस चीज़ की उनके आ, कमी खल रही है। उन्हें चोकर भी कहा जाता है, वो अफ्रीका हो चाहे वो न्यूजीलैंड हो, लेकिन देखना होगा 2023 में कौन चैंपियन बनता है। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया। देखते रहिए the sports dhamaka.